विदान सभा अध्यक्ष कैलाश मेगवाल ने कहा कि भारत एक विपुल, बॉद्धिक, सांस्कृतिक एवं उद्ध्योगिक संपता वाला देश है आजावशक्ता इस बात किये है कि हम अपनी शंपताओं को पहचान कर रास्टे गोरव को उभारें देश फिर से सोने की चिडिया बन सकता है इसके लिए गंबीरता से प्रयास की जाने की जरूरत है मेगवाल शनिवार को महरशी दैरंद सरस्वती विश्विद्याले में उद्धमिता एवं लगू व्यवसाय प्रभंद केंद्र द्वारा आयोजित अंतराश्ट्री कॉन्फरेंस को संबोधित कर रहे थे मेगवाल ने कहा कि भारत के युवाओं को अपने अतीत की गौरवशाली परंपरा से सीख लेकर मन्थन करना चाहिए था कि हमने गुलामी के दिनों में क्या खोया है यह राश्ट्री एजेंडा होना चाहिए था अब इस दिशा में काम शुरू हुआ है अंग्रेजों ने भारत को गुलाम बनाने के बाद भारत की बहुत इक संपता तो लूटी ही हमारी बहुत दिक संपता विर भी कबजा करने के लिए शिक्षा नीती को बिगाड़ दिया दो बाटने में उसे कहना चाहते हैं एक है देवसाइट पर्याति दो पर्याति है और एक है पर्याति है ने कुरूराणय की दिशा में हो जाए अधिशिंग्राचारी में मठुद्धन नोटे सभी किये एक कोने से करा तो उस्ते पोड़ेता है। एक जाव बठ्ट और यह निवाली करती है कि प्रयामन आपको जहाँ जाना है खरसें करें। कर्यामन के मुख्य वक्ता देवी अहिल्या विशुद्धाले इंदौर के प्रॉफेसर पी अन मिश्रा ने कहा कि देश में उद्धमिता परेटन पर्यावरन और उर्जा के शेत्र में विपुल संभावना है। आज पर्यावरन असंतलन बढ़ता जा रहा है पेट्रोलियम समाप्ती की और अग्रसर है। पर्यावरन असंतलन आने के दिनों में गंबीर रूप धारन कर सकता है। इसे बचाने के लिए अभी से गंबीर प्रयाश शुरू करने होंगे। पर्यावरन अर्जा और उद्धमिता विकास पर अपने विचार व्यक्त किये। कॉन्फरेंस के संयोग डॉक्टर आशीश भटनागर ने विविन सत्रों की जानकारी दी। इससे पूर्वे विधान सबाध्यक्ष केलाश मेगवाल का विश्वद्यालन पहुंचने पर स्वागत किया गया। कॉन्फरेंस में पूर्व कुलपती प्रॉफेसर केसी शर्मा सहित विश्वद्यालिक के शिक्षक और बाहर से आए संबागी भी मौझूद रहे। को ज्यानने रखते हुए अपने अपने प्रोग्राम बना रहे हैं।